जब ब्यास जी को मालूम हुआ कि बाबा ने एक ब्यक्ति को पांच रुपे दिला कर उसे पत्नी के नाम से लोट्री टिकट खरिदने को कहा उस ब्यक्ति ने ऐसा ही किया फलसुरूब उसकी पांच लाग्री लोट्री निकल आई ब्यास जी ने जब बाबा जी से ऐसी ही कृपा की आकांच शा की बाबा सी सुनकर चुप हो गए उस राद जब ब्यास जी सोए तो सपन में उन्हें हनमान जी के दर्शन हुए हनमान जी ने मुठिया से उनकी पीट पर ऐसा प्रहार किया कि उनकी नीद खुल गई और वे दर्द से करा उठे नीद खुलने पर भी पीट में दर्द बना रहा उसी समय बाबा ने उनके कमरे में प्रवेश किया और दर्द की जगा मल कर दर्द गायब कर दिया दूसरे दिन बाबा ने ब्यास जी से कहा कि तू पांच लाग रुपे चाहता है या हनमान जी की भक्ती रुप्यों से भक्ती नहीं होती कस्ट जरूर होता है कल राद हनमान जी ने तुझे यही सीख दी इस प्रकार बाबा जी की करपा से बियास जी की रुप्यों की लालसा समापत हो गई जै गुरू दे जै नेम करोरी बाबा